The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप? सो, आज हम बात करेंगे Urine में म्यूकस। कई लोगों के सवाल होते हैं, खड़े हो जाते हैं कि भाई म्यूकस आ रहा है, म्यूकस आ रहा है, कुछ तो आ रहा है, सफ़ेद सा रंग का आ रहा है, पीले से रंग का आ रहा है, मुझे डर लग रहा है। गूगल पे कैन कैन सर्च किया तो सीधा कैंसर ही बोलता है। तो गूगल को कैंसर बहुत पसंद है <laughs> गूगल से मत पूछिए, हमारे वीडियो देखिए, शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। Dr.Education, सो मैं हूँ डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. Urine के अंदर जब टेस्ट किया जाता है, Urine को माइक्रोस्कोप के नीचे ऐसा देखा जाता है, उसे कहते हैं Urine एनालिसिस या Urine रूटीन माइक्रोस्कोपी आरएम। तो इसमें जो है कई बार उसमें म्यूकस भी दिख सकता है, जैसे कि उसमें जो Urine के जो, आ, सेल्स हैं, Urine में अगर कोई आरबीसी है, कोई प्लेट, कोई, आ, क्या नाम है डब्ल्यूबीसी है, कोई पस सेल है, कोई बैक्टीरिया है, तो उसमें दिखेगा। तो you-, urine के अंदर इसी तरह के सेल्स दिखाई दे जाएंगे, म्यूकस भी दिखाई दे सकता है। म्यूकस क्या है? म्यूकस एक थिक स्लाइमी सा सब्सटेंस है। कई लोगों को गाढ़ा बलगम आता है, उसी को म्यूकस बोल सकते हैं। म्यूकस बलगम एक ही चीज़ है, वहाँ पर Urine में भी आ सकता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि वो मुंह से Urine में आ रहा है, ठीक है, ओके रिलैक्स, ठीक है। अब म्यू-, म्यूकस जो होता है वो आपके बॉडी के जितने भी अंदरूनी पार्ट्स हैं, ठीक है, उसको, उसको ये लाइन करता है। जैसे आपके गले में, मुंह के अंदर सलाइवा है, वैसे ही म्यूकस आता है। अंदर जो सांस की नली है, इंटेस्टाइन है, आपका थ्रोट है, नोज है, नाक है, आपके पेशाब की लाइनिंग है, वहां अंदर भी म्यूकस बनता है, स्लाइमी सब्सटेंसेस होता है, ताकि वो उसमें अगर मान लीजिए खाना खा रहे हैं तो खाने से जो है वो मुंह अंदर तक जले ना, और अगर Urine एसिडिक आ रहा है तो वो बर्न ना करे। सो म्यूकस बहुत प्रोटेक्टिव होता है, ठीक है। तो इसीलिए बहुत कम मात्रा में म्यूकस आपके, आपके सलाइवा से भी निकलता है, आपके Urine में भी निकलता है, आपके लैट्रिन में भी निकलता है। लेकिन अगर ये म्यूकस ज़्यादा ही मात्रा में आने लगे, अति मात्रा में आने लगे, मतलब आपको ये कटोरियां भर भर के, गिलास भर भर के अगर सलाइवा आ रहा है तो भी सोचोगे क्या हो रहा है भाई। और वैसे ही आपके अगर Urine में बहुत ज़्यादा म्यूकस आ रहा है, एक्सेसिव अमाउंट, तो that might be कि वहाँ पर इन्फेक्शन हो रहा, किसी प्रकार की कोई बीमारी हो रही है। बस वही है आज का टॉपिक, ठीक है, वही है टॉपिक। सो समझ रहे हैं। सो Urine एनालिसिस करते हैं लोग, पेशाब की जांच। ऐसा नहीं कि बस देखने से लग रहा है बलगम म्यूकस जैसा है पेशाब में तो बस हमको तो ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया, एंटीबायोटिक ले लो चार गोलियां, ऐसा नहीं करा करो, ठीक है। Because क्या होता है, सुनो, कई बार क्या होता है <clears throat> मेल्स फीमेल्स दोनों में हो सकता है, मेल्स में ज़्यादा होता है। जब हम सेक्स करते हैं, मैस्टरबेट करते हैं, तो जो हमारा स्पर्म निकलता है वो उसका रास्ता और पेशाब का रास्ता एक ही है। तो कई बार ऐसा होता है कि जो निकल जाता है उसमें थोड़ा लाइनिंग में लगा रह जाता है, और उसके बाद जब हम Urine करते हैं तो वो इकट्ठा होके एक साथ ऐसा म्यूकस सा बलगम जैसा बाहर उसमें दिख सकता है। आप बोलेंगे भाई ये क्या आ गया, मेरे को तो ज़्यादा म्यूकस आ रहा है, मेरे को तो इन्फेक्शन है, चार गोली एंटीबायोटिक, किडनी डैमेज, चार गोली एंटी, ऐसे एक बार में नहीं होती डैमेज, बार बार लेने से डैमेज हो सकती है। तो कृपया अपने मुँह मिट्ठू, मुँह मिट्ठू क्या बोलते, खुद का डॉक्टर मत बनिए।
और डॉक्टर से बात करें और क्या कराएं, Urine एनालिसिस, पेशाब की जांच। पेशाब की जांच में दिख जाएगा कि उसमें जो है वो म्यूकस है या सीमेन है या क्या है, है कि नहीं, और उसको माइक्रोस्कोप के अंदर देखने से ही पता चल जाएगा। अब म्यूकस क्या है और क्यों आता है? रूटीन में म्यूकस होता है और ज़्यादा मात्रा में म्यूकस हो तो दिख जाएगा, ठीक है। और म्यूकस ज़्यादा है तो क्या होगा, किसको होगा? अगर आपके मान लीजिए किसी को बार बार Urine आ रहा है, बार बार अर्ज हो रही है, लेकिन बहुत ही कम Urine निकल रहा है, ठीक है, बहुत ही कम Urine निकल रहा है, पेशाब करने में जलन हो रही है, दर्द हो रहा है, या फिर लाल कलर का, डार्क कलर का, क्लाउडी कलर का, बादली कलर का या बहुत गंदी बदबू वाला Urine आ रहा है, साथ में कमजोरी, फटीग हो रहा है, इन लोगों को Urine एनालिसिस करके देखना चाहिए Urine में क्या इशू है भाई, कि खून आ रहा है, पस आ रहा है, बैक्टीरिया, वायरस है, म्यूकस है, क्या है। जब खून में देखते हैं वैसे Urine में देख सकते हैं। उसके लिए भी कोई बड़ा <clears throat> है नहीं प्रिकॉशन। पेशाब लेने वाला आपको बता देगा कैसे कलेक्ट करना है, है ना, क्लीन कैच Urine सैंपल उसको क्या बोलते हैं, उसके ऊपर डिटेल वीडियो अलग से है, ठीक है। बाकी आ, याद रखिएगा उसमें आपके टेस्ट के मुताबिक आपके डॉक्टर या सैंपल लेने वाला आपको जैसे समझाएगा वैसे Urine लेना है आपको। और रिजल्ट में अगर बहुत ज़्यादा, थोड़ा बहुत अगर म्यूकस आ रहा है, स्मॉल मॉडरेट, तो वो नॉर्मल है, उसके लिए कोई मेजर इशू नहीं है। नॉर्मल से भी बहुत ज़्यादा अति मात्रा में अगर आ रहा है म्यूकस तो ऑप्शंस क्या हैं आपके, यानी कि आपके डायग्नोसिस क्या क्या हो सकता है। UTI, urinary tract infection number एक, नंबर दो आपका हो सकता है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज, किडनी के अंदर कोई पथरियां, या फिर इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, या पांचवा नंबर पे कैंसर। तो गूगल पे टाइप करोगे पहला कैंसर आएगा, ठीक है। और वैसे भी आपकी नज़र पहले कैंसर पे ही जाती है, समझे। <laughs> उसके बाद आप डर जाते हो, तो डरो मत, गूगल छोड़ो, ये देखिए ये टेस्ट है, ये तरीका है। उसके साथ आप डॉक्टर से बात करें, डॉक्टर आपको कुछ दवा या पानी ज़्यादा पीने के लिए बोलेगा, कुछ सप्लीमेंट देगा, ठीक हो जाओगे। और Urine एनालिसिस आप कुछ दिनों बाद रिपीट करके देख सकते हो, अब आ रहा है कि नहीं आ रहा, अब बढ़ गया, कम हो गया, सिंपल एज अ पिंपल, ठीक है। सो सिंपल है, Urine टेस्ट कराने में कुछ खास लगता नहीं है। जहाँ मेरी जानकारी के हिसाब से पचास रुपये का होना चाहिए टेस्ट, कहीं पच्चीस का होगा, कहीं मुफ्त कराते होंगे। तो ये टेस्ट करा लो, उससे पता चल जाएगा क्या है, डॉक्टर से बात कर लो और वीडियो को शेयर कर दो, है ना। हमसे बात करनी, कंसल्ट करना है तो नंबर आपको पता ही है। Subscribe नहीं किया है तो लाइक, शेयर और Subscribe तीनों के बटन दबा दीजिए एक एक करके। ओके, तो अगले वीडियो में मिलेंगे। Thank you, take care.